नमस्कार दोस्तों, आपका अपना ही चैनल city to village में आप सभी का स्वागत है। इस video में देखेंगे दोस्तों कि गियर जिस समय हम लोग चेंज करते हैं उस समय परफेक्ट गियर कैसे लगाए और किस प्रकार से गियर लगाया जाता है। और बिगनर अगर आप हैं तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि गाड़ी से रिलेटिव बहुत सारे मैं video लेकर के आते रहता हूं और मैं आपको उस video में ये बताता हूं कि आप आसानी से गाड़ी चलाना कैसे सीख सकते हैं। अगर कोई आपको प्रॉब्लम हो रही है तो उस प्रॉब्लम को कमेंट करके video के नीचे आप हमें बता सकते हैं। उस पर मैं बहुत ही जल्दी कोशिश करूँगा video लेकर के आने के लिए, या टाइम हमारे पास होगा तो उस समय ही कमेंट कर रिप्लाई करके मैं आपको जवाब दूंगा। तो परफेक्ट गियर और आसानी से गियर कैसे लगा सकते हैं और किस प्रकार से आप गियर लगा करके चलाएंगे कि गाड़ी में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आपका गाड़ी जो होगा अच्छे से चलेंगे और सीख भी जाएंगे कि किस प्रकार से गियर लगाना होता है। तो आज की video में यही बताया गया है। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और video को लाइक कर दे। तो चलिए दोस्तों video स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ को आप याद कर ले कि क्लच और एसलेटर जो होता है एक साथ कभी नहीं दबाया जाता है। दोनों जो होता है वो बारी बारी से दबाया जाता है। एक को छोड़ते हैं तो एक को दबाते हैं और एक को दबाते हैं तो एक को छोड़ते हैं। इस प्रकार से इस्तेमाल होता है। दोनों एक साथ जो होता है वो कभी नहीं दबाया जाता है। गियर में गाड़ी डालने के लिए क्लच दबा करके गियर लगाते हैं और फिर धीरे धीरे क्लच छोड़ करके एक्सेलेटर देने लगते हैं। फर्स्ट गियर में या second, third, fourth, fifth gear में होता है तो एकदम से पैर को हटा करके गियर डाल करके और फिर एक्सेलेटर इस प्रकार से देने लगते हैं। तो ऐसे करके जो होता है कि क्लच और एक्सेलेटर का कॉम्बिनेशन होता है, जो कि आप समझ गए होंगे। और ब्रेक लगाना होता है तो इस प्रकार से ब्रेक लगा करके गाड़ी के पहले स्लो कर ले और गाड़ी रुकने से पहले क्लच जो होता है वो दबा करके और फिर उसके बाद पूरी ब्रेक इस प्रकार से ले करके गाड़ी को रोक ले तो आपकी गाड़ी बंद नहीं होगी। तो दोस्तों अब बात करेंगे, जो देख रहे हैं कि गियर के पास मैं आया हुआ हूँ और गियर लीवर के ऊपर जो एरो बना हुआ है गियर का वो आगे की तरफ है, फर्स्ट गियर, थर्ड गियर और फिफ्थ गियर, और नीचे की तरफ यानी पीछे की तरफ जो है वो सेकेंड गियर है, फोर्थ गियर है और रिवर्स गियर का जो एरो है वो बनाया गया है। और ये गियर जो है अभी गियर लीवर वो न्यूट्रल में है, क्योंकि मैं दिखाता हूँ आपको क्लच दबा करके, क्लच दबा करके और इसको मैं पीछे की तरफ करूँगा तो ये गियर में आ गया और आगे की तरफ करूँगा तो ये गियर में आ गया और बीच में होता है तो ये न्यूट्रल होता है और बिल्कुल सेंटर में होता है। थोड़ा लेफ्ट और राइट करेंगे तो ये छोड़ देंगे तो छोड़ने के बाद बिल्कुल यहाँ पर जो इसका सेंटर होता है वहाँ पर ये आ जाता है। चाहे लेफ्ट में आप झुका दे या राइट में झुका दे तो ये आ जाएगा यहाँ पर सेंटर में न्यूट्रल होने पर। अब देखिए जैसे कि न्यूट्रल इसको हम यहाँ पर लाकर छोड़ेंगे तो ये सेंटर में आ जाएगा। फिर इस दो इधर करके जो देख रहे हैं कि राइट की तरफ करके छोड़ेंगे तो फिर ये जो होता है सेंटर में आ जाएगा। इसका काम ही यही होता है कि गियर में से अगर आप छुड़ाते कहीं पर भी, जैसे फर्स्ट गियर में मैं इसको डाल दिया हूँ और फर्स्ट गियर से मैं छुड़ा दूंगा इसको तो ये डायरेक्ट जो होता है कि छूट करके और ये जो इसका सेंटर होता है वहाँ पर आ जाता है। तो ऐसे करके मैं दिखाता हूँ आपको, ये जो एरो बना हुआ है जैसे लगाए थे इसको छुड़ाऊंगा तो वैसे ये वापस आ गया है, देख रहे हैं कि, और ये सेंटर में आ चुका है। और फिर यहाँ से जो होता है कि दोस्तों इस प्रकार से जैसे फर्स्ट गियर लगा हुआ था और छुड़ाने के बाद जैसे कि ये सेंटर में आ गया है, तो इसी प्रकार से कोई भी गियर अगर हम डालते हैं और छुड़ाते हैं तो वो न्यूट्रल में आकर के सेंटर में आ जाता है। और दोस्तों इसको जैसे कि हमें सेकेंड गियर में डालना है तो इस प्रकार से देख रहे हैं कि ऐसे करके ऐसे कर देंगे तो ये सेकेंड गियर में आ गई है। आगे देखेंगे कि किस प्रकार से इसको परफेक्ट गियर आपको डालना है वो भी बताया हूँ। तो आगे ऐसे कर देंगे तो ये थर्ड गियर में चला जाएगा, फिर ऐसे करके न्यूट्रल करके और पीछे करेंगे ऐसे तो ये फोर्थ गियर में आ जाती है। फिर न्यूट्रल करके और राइट के झुका के फिर आगे की तरफ करेंगे इस प्रकार से, पहले राइट को झुकाएंगे और फिर आगे की तरफ पुश करेंगे तो ये फिफ्थ गियर में चला जाएगा ऐसे। और फिर ऐसे करके देखिए कि यहाँ से झुका दिया हूँ मैं, फिर आगे की तरफ इसको धक्का दूंगा तो ये पाँचवीं गियर में शिफ्ट हो जाएगी। तो इस प्रकार से देख रहे हैं कि राइट में झुका दिया हूँ और फिर ऐसे आगे कर देना है तो ये पाँचवीं गियर में चला गया है। और ऐसे करके फिर मैं न्यूट्रल कर लूँगा और देख रहे हैं कि ये न्यूट्रल हो गया, दोनों साइड हिल रहा है। गियर में होता है तो नहीं हिलता है और सेंटर में होगा तो हिलेगा। और रिवर्स गियर लगाने के लिए यहाँ से देख रहे हैं कि यहाँ से एरो ऐसे करके पीछे की तरफ आया हुआ है तो राइट को झुका करके और फिर पीछे की तरफ करेंगे तो ये रिवर्स गियर जो होता है वो लग जाएगा। ऐसे करके देख रहे हैं कि ये अब जो है रिवर्स गियर लग चुका है। तो अभी आप समझे हैं कि गियर जो होता है कि कैसे कैसे काम करता है। अब आप समझेंगे आगे कि आपको किस प्रकार से लगाना है, परफेक्ट गियर कैसे करके आप लगाना है वो देखेंगे। तो सबसे पहले देख ले कि इस प्रकार से गियर लीवर होता है और यहाँ पर जो होता है गियर लीवर होता है बीच में, तो ऐसे पकड़े ताकि ऊपर से आपको दिख सके एरो जो होगा वो। और क्लच दबा करके अगर फर्स्ट गियर लगाते हैं तो ऐसे करके राइट से इस प्रकार से पकड़ के और झुका के लेफ्ट की तरफ और ऐसे आगे कर देना है फर्स्ट गियर। सेकेंड गियर डालना है तो उधर से ही जो होता है कि शिफ्ट कर सकते हैं आप सेकेंड गियर में, तो क्लच दबा करके और डायरेक्ट जो होता है कि सेकेंड गियर में डाल सकते हैं। इस प्रकार से आपको न्यूट्रल नहीं डालना है, न्यूट्रल नहीं करना है और इस प्रकार से जो होता है कि डायरेक्ट आपको सेकेंड गियर डाल सकते हैं और सेकेंड गियर से फर्स्ट गियर में भी आप शिफ्ट कर सकते हैं डायरेक्ट लेफ्ट से लेफ्ट में ही। जैसे कि इस प्रकार से देख रहे हैं कि फर्स्ट से मैं कैसे सेकेंड गियर में लाया हूँ, बिल्कुल जो होता है लेफ्ट में दाबे हुए ही जो होता है कि आपको पीछे कर देना है तो आप सेकेंड गियर में चले आएंगे। तीसरा गियर लगाना है दोस्तों तो इसको पहले न्यूट्रल करके और फिर बिल्कुल सेंटर में जब आता है तो सेंटर के सामने थर्ड गियर होता है। तो देखिए अब न्यूट्रल हो गया है। अब इसको थर्ड गियर में जैसे हमें डालना है तो इसको आगे की तरफ जो होता है कि इसको धक्का देंगे ऐसे करके।
इस प्रकार से। तो ये तीसरी गियर में चला गया है। तो उस समय फास्ट करना होता है दोस्तों, आप ये ध्यान रखें जिस समय आप गियर चेंज करते हैं। और चौथी गियर बिल्कुल उसके पीछे है तो डायरेक्ट इसको हम पीछे कर देंगे इस प्रकार से। तो देखिए ये चौथी गियर में आ चुकी है गाड़ी। और ऐसे करके आगे पीछे करके तीसरी और चौथी करके आप गियर को चेंज कर सकते हैं। और जैसे कि आपको पाँचवीं गियर में लगाना है इधर करके और फिर आगे करना है, तो ऐसे करके पहले न्यूट्रल में कर देता हूँ ऐसे, और फिर राइट के तरफ इसको झुका करके और फिर आगे की तरफ धक्का इस प्रकार से देंगे। देखिए हाथ का डायरेक्शन कैसे रहता है ताकि ऊपर से एरो आपको दिख सके, वो ऐसे ही करके जो है नए अगर आप है बिगनर है तो पकड़े। फिर आप बात करते हैं दोस्तों कि रिवर्स गियर लगाने के लिए देख रहे हैं तो ऐसे पकड़े और राइट की तरफ झुकाए और फिर पीछे ऐसे खींच देना है आपको। तो ये रिवर्स गियर लग गई है। और धीरे धीरे क्लच छोड़ करके और एक्सीलेटर देते रहे तो आपकी गाड़ी जो होगा रिवर्स होने लगेगी।